हैलो गाईज, टेश्टी होम कुक में आपको स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं बचे हुए चावल और सूजी को यूज़ करके कुड रही जो की एकदम क्रिस्पी करारेदार रहेगा और इसे हम एकदम पतला पतला सा बनाएंगे तो आप इसे खाने में भी इंजॉय कर सकते हो अच्छी तरह से चली ये रिस्पी सुरू करते हैं इस रिस्पी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है बचा हुआ चावल ये रात का बचा हुआ चावल है आप फ्रेस चावल से भी इस रिस्पी को बना सकते हो आप थोड़ा सा कम पका हुआ ज्यादा पका हुआ या फिर कोई भी चावल ले सकते हो क्योंकि हमें चावल को ग्रैंड करना है तो अब चावल को बड़े से ग्रैंडिंग जार में आइट करिए और उसके बाद फिर थोड़ा सा पानी डाल करके ग्रैंड करेंगे क्योंकि अगर हम ऐसे ग्रैंड करेंगे तो यह बिल्कुन भी ग्रैंड नहीं होगा ग्रैंड करने से चावल के जो बड़े पड़े पीसे सोते हैं खड़े खड़े वो ग्रैंड हो जाता है अच्छी तरह से तो थोड़ा सा पानी यूज़ करेंगे बहुत जादा नहीं क्योंकि अगर जादा कर देंगे तो फिर हमें सूजी आइट करने की आवशकता जादा पड़ेगी तो यह देखिए मैंने अच्छी तरह से ग्रैंड कर लिया है कुछ ऐसा है तो अब हम इसमें आइट कर देते हैं बाकी की चीजे सबसे पहले आइट करेंगे आधा चम्मच नमक नमक आप अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग आइट करिएगा और मिक्स करेंगे वैसे कोई भी पापर या कुर्रई बगारा बनाई जाती है न तो नमक थोड़ा सा कम यूज किया जाता है क्योंकि कोई ज़ाधा खाता है तो आप उस हिसाप से यूज करिएगा इतना ज़ादा जहादा गीला गीला लगरा है तो यहाँ पर हम सूजी के यूज़ करेंगे तो मैंने यहाँ पर आधा कब सूजी आयट किया हुआ है आप थोड़ा सा कम जादा कर सकते हो सूजी आयट कर देने से जो हमारा चावल ग्रैंड करने के बाद गिला गिला सा लग रहा है ना यह जो हैना थोड़ा सा थीक हो जाएगा तो कुर्रई जो हैना हमारी अच्छी बनेगी दस मिनट से ठोने के लिए रख दीजेगा ताकि सूजी फूल जाए दस मिनट बाद मैंने कैप उठाया हुआ है आट कर देंगे थोड़ा सा मीठा सोड़ा इससे हमारी कुर्रई जोने बहुत ही बढ़िया से फूलती है एक बार फिर से सबी चीजों को मिक्स करेंगे उसके बाद मैंने लिया हुआ है कुर्डई बनाने के लिए एक मशीन यानि ये सेव वाली मशीन है आप इससे कई तरीके की सेव बगराब बना सकते हो तो ये मैंने सबसे छोटा वाला बारिक वाला एक जो है ना सांचा लिया हुआ है इसमें और लगा के आट करेंगे और फिर अपनी सेव की जो मशीन है ना इसमें भी अच्छी तरह से ओल लगा देंगे और लगा देने से डो हमारा चिपके कर नहीं और फिर हम मशीन के अंदर ना चम्मच की साहता से डो आट करेंगे तो मैंने हाँ पर हरका से डो को गीला ही रखा है इससे हमारी कुरड़ाई ज्यादा अच्छी बनती है ज्यादा क्रिस्पी बनती है आप चाहो तो थोड़ा से सुजी और यूज कर सकते हो क्याफ लगाएंगे और जिसके उपर हम कुरड़ाई बनाएंगे उस पर हम एक पन्नी बिछाया लेंगे तो मैंने यहाँ पर टेबल पर एक पन्नी बिछाया हुआ है आप छट पर कहीं पर भी बना सकते हो मशीन को इस तरीके से घुमाते जाएगा और नीचे से जो है ना जो हमने चावल का डो बना करके अंडर आइट किया है मशीन के वो निकलता जाएगा आपको सेफ अगरा देने की कोई भी जरूरत नहीं है आप इसे इधर उधर कैसे भी फैला सकते हो जिधर आपकी इच्छा हो तो ये देखे कुछ इस तरीके से मैंने इसको फैला दिया है अब इसे सुखाने के लिए 4-5 घंटा छोड़ देंगे बहुती बढ़िया से 4-5 घंटे में सूख करके तयार हो जाएगी 5 घंटे बाद सूख गई हमारी कुड़ाई और मैंने इसे बाहर निकाल लिया है तो कुछ इस तरीके से है ये बहुत ही क्रिस्पी है तो चलिए अब आपको फ्राई करके दिखा देते हैं कि हमारी कुड़ाई बनी कैसी है फ्राई करने के लिए ओयल रख दीजे गरम होने के लिए ओयल गरम होने के बाद हम कुड़ाई को डाल देंगे फ्राई होने के लिए इस तरीके से कल्ची से थोड़ा सा प्रेस कर दीजेगा ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए और जैसे ही बावल सुटना थोड़ा सा कम हो जाएगा और करण थोड़ा सा चेंज होने लगेगा फिर हम कुड़ाई को ओल से बाहर निकाल देंगे कुड़ाई को फ्राई करते समय अच्छे से ओल गरम करके फिर फ्राई करिएगा इसे हमारी कोड़ाई ज्यादा अच्छे सफ्राई होगी आज की रेस्पी कैसी लगी मुझे कॉमेंट करके कॉमेंट बॉक्स में बताइएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों साथ शेयर जरूर करिएगा अगर आप इस वीडियो को यूटूब पे देख रहे हैं तो चैनल सेस्क्राइब कर लिजेगा फेजुक पे देख रहे हैं तो तारा कुसा फेजुक पेज को फॉलो करिएगा मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ बाई गाईज